दोस्तों study91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष मैं लेकर हाजिर हूं सामान्य हिंदी की क्लास, जिसमें आज हम चर्चा करेंगे एक स्पेशल टॉपिक को। दोस्तों आज की क्लास हमारा वर्णमाला परीक्षा टेस्ट पर। जी हां दोस्तों, वर्णमाला चैप्टर से कैसे कैसे सवाल आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, कितनी आपकी तैयारी है, उन प्रश्नों पर आज हम चर्चा करने चल रहे हैं। तो क्या आप तैयार हैं? देखिए यहां पर जो अभी मैं ये स्पेशल सीरीज स्टार्ट किया हूं हिंदी की, इसमें हर दिन मैं एक नए चैप्टर के प्रश्न उत्तर को आपके समक्ष लेकर आता हूं। तो दोस्तों आज बारी है, कल हम लोगों ने पढ़ा था हिंदी भाषा के उद्भव एवं विकास के बारे में, उससे संबंधित सवालों को हम लोगों ने कवर किया। आज जो हम कवर करने चल रहे हैं दोस्तों, ये कवर करने चल रहे हैं कि वर्णमाला चैप्टर में कौन-कौन से सवाल इस चैप्टर से पूछे जाते हैं। तो ये स्पेशल सवाल है दोस्तों जिनके बारे में आप सभी जानते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन से सवाल यहां पर दिए गए। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, study91 के प्लेटफॉर्म से अब किताबें भी आ चुकी हैं। अभी तक आपको इंतजार था, तो याद रखें दोस्तों आपकी अपनी हिंदी की किताब दोस्तों आ चुकी है। ये आपकी अपनी हिंदी किताब है। टोटल 5000 सवाल इस किताब में दिए गए हैं। घर बैठे आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं या अपने नियर बाई बुक स्टोर से भी आप इस किताब को परचेज कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों भारत की पहली ये ऐसी किताब है जिसमें हर एक चैप्टर में 500 सवाल दिया गया है। यह RO/ARO परीक्षा के लिए दोस्तों किताब लॉन्च किया गया है। हर एक चैप्टर में 500 सवाल है। जी हां दोस्तों, शायद ही आपको मार्केट में कोई ऐसी किताब मिले जिसमें 500 सवाल दिए गए हों। ऐसे ही दोस्तों बहुत सारी किताबें हैं जो हमारे प्लेटफॉर्म से लॉन्च की गई हैं, आप इन किताबों को परचेज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज के सवालों को देखते हैं। पहला सवाल दोस्तों जो दिया गया है कि वर्णमाला किसे कहते हैं। सवाल तो बड़ा आसान सा है और आसान से कठिन तक हम लोग सफर करने वाले हैं। ठीक है, वर्णमाला किसे कहते हैं? लिख रहा वर्णों के संकलन को कहा जाता है, शब्द गणना को कहा जाता है, शब्द समूह को कहा जाता है, या वर्णों के व्यवस्थित समूह को कहा जाता है। तो याद रखें दोस्तों, शब्दों के समूह से कोई मतलब नहीं है। याद रखेगा वर्णमाला में वर्ण होते हैं और वर्ण की वर्णों का निर्माण कैसे होता है दोस्तों? तो वर्ण का निर्माण होता है स्वर एवं व्यंजन के सहयोग से, और जब इन्हीं स्वर व्यंजनों को हम व्यवस्थित क्रम में रख देते हैं तब उसे क्या कहा जाता है दोस्तों? वर्णमाला कहा जाता है। इसलिए आपका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा राइट आंसर। यहां वर्णों के संकलन को मत करिएगा, बहुत सारे बच्चे जल्दीबाजी में ऑप्शन नंबर 1 कर देते हैं, इसलिए आपको आगाह कर रहा हूं, आप याद रखेगा ऑप्शन नंबर 4 यहां पर दोस्तों आपका क्या हो जाएगा? सही सवाल हो जाएगा, ये आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला सवाल दे रहा दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी ह्रस्व ध्वनि है? ठीक है, आइए ह्रस्व ध्वनि की बात कर ही रहा है तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जब आप स्वर पढ़ते हैं तो स्वर में आप ध्वनियों का प्रयोग करते हैं और स्वर के अनुसार दोस्तों दो तरह की ध्वनियां होती हैं। एक ह्रस्व ध्वनि होता है, एक दोस्तों क्या होता है? दीर्घ ध्वनि होता है। ठीक है, ह्रस्व और दीर्घ याद रखेगा। तो ह्रस्व में दोस्तों क्या क्या आता है दोस्तों?
अ आता है, छोटा ई आता है, उ आता है और री आता है, ठीक है, ठीक है। तो याद रखेगा ये चार है दोस्तों जिनको ह्रस्व ध्वनि के तहत रखा जाता है। दीर्घ में दोस्तों इसी का क्या आता है, बृहत रूप आता है। अ से आ बन गया, ई से बड़ी ई बन गया, उ से बड़ा उ बन गया, ठीक है। ये तीन दोस्तों हैं, याद रखेगा, ये दीर्घ में आते हैं। यहां पर याद रखेगा दोस्तों चार आता है, यहां पर तीन आता है, ठीक है। आपसे पूछा है कौन सा ह्रस्व है, तो याद रखेगा आ क्या हो जाएगा दोस्तों, आ तो दीर्घ के अंतर्गत आता है, ठीक है। और ए ऐ याद रखेगा दोस्तों, ए ऐ ना तो ये ह्रस्व में आते हैं ना दीर्घ में आते हैं दोस्तों, ये संयुक्त के तहत रखा जाता है। किसके अंतर्गत आता है, ये संयुक्त के अंतर्गत आता है। जो सही उत्तर है क्या हो जाएगा, छोटा उ। छोटा उ दोस्तों ये ह्रस्व ध्वनि है, ठीक है। छोटा उ क्या है, ये ह्रस्व ध्वनि है। तो यहां पर ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा। अगला सवाल है दोस्तों, क ग ज फ, क के नीचे बिंदी, ग के नीचे बिंदी, ज के नीचे बिंदी और फ के नीचे बिंदी, ये सब बिंदी वाले होते हैं। करा ये ध्वनियां किसकी हैं, तो याद रखें दोस्तों ये संस्कृत की ध्वनि नहीं है, ये अरबी फारसी ध्वनियां है। कैसी है दोस्तों, ये अरबी फारसी ध्वनियों के अंतर्गत आता है। अगर हम अंग्रेजी की बात करें तो अंग्रेजी की ध्वनि के तहत अ शब्द लिया गया, अ। जैसे अ का प्रयोग कहां कहां होता है, जैसे आप लिखते हैं कॉफी, आप लिखते हैं हॉस्पिटल, क्या लिखते हैं, हॉस्पिटल। तो याद रखें दोस्तों यहां पर ये जो अ वाली ध्वनि है ये अंग्रेजी की ध्वनि है। बाकी क ग ज फ याद रखिएगा ये अरबी फारसी ध्वनि है। क्या है, अरबी फारसी ध्वनि है। आ रहा है ना, फटाफट सवालों को हल करते हैं दोस्तों, ज्यादा समय नहीं हमारे पास, अपने समय को बचाना है और हिंदी में शत प्रतिशत नंबर लाना है, है कि नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। करा वह वर्ण जिसका उच्चारण तालु से होता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कितने तरह के होते हैं। सबसे पहले होता है दोस्तों कंठ वर्ण, ठीक है, कंठ वर्ण। दूसरा होता है दोस्तों तालु वर्ण, क्या होता है, तालु वर्ण। तीसरा होता है दोस्तों याद रखिएगा मूर्धन्य वर्ण, क्या होता है दोस्तों, मूर्धन्य, मूर्धन्य वर्ण, ठीक है, मूर्धन्य वर्ण। चौथा होता है दोस्तों दंत्य वर्ण, क्या होता है, दंत्य वर्ण। और अगला होता है दोस्तों ओष्ठ्य वर्ण, ठीक है, ओष्ठ्य वर्ण, ये होते हैं। और इनके अंतर्गत आता क्या क्या दोस्तों, तो जो कंठ वाले में है इसमें आता क ख ग घ, क्या आता है। उसी तरह से तालु में आ जाता है च छ ज झ। उसी तरह से मूर्धन्य में आ जाता है ट ठ ड ढ, ठीक है। उसी तरह क्या आ जाता है दोस्तों, ढ के नीचे बिंदी मत लगाइएगा, ऐसे होता है ढ केवल, ठीक है। और दंत में क्या आ जाता है, आ जाता है त थ द ध, ठीक है। और ओष्ठ में क्या आ जाता है, प फ ब भ म। अब अब देखिए यहां पे आप आखिरी वाला भी जोड़ लीजिए, ठीक है। हालांकि आखिरी वाले जितने भी होते हैं दोस्तों इनको हम क्या कहते हैं, इनको नासिक्य के अंतर्गत भी रखा जाता है, इनको नासिक के अंतर्गत भी रखा जाता है। आपसे पूछा तालु, जहां पर आपकी जीवा अपने तालु को स्पर्श करती है ऊपर, जीभ जो है तालु को स्पर्श करेगी। आप जीभ को नीचे करके इन वर्णों का उच्चारण करेंगे तो कभी कर नहीं पाएंगे। जीभ को बाहर निकालिए, आ बोलिए च, बाहर निकाल के जीभ को च बोल के दिखाइए तो जान जाए नहीं बोल पाएंगे। क्यों? क्योंकि जब तक ये जीहवा आपके तालु को स्पर्श नहीं करेगी तब तक च छ ज झ का उच्चारण हो ही नहीं सकता। इसलिए दोस्तों याद रखेगा, जिनका उच्चारण तालु से होता है वो क्या कहलाते हैं? तालव्य कहते हैं। मूर्धन्य में क्या होता है? जीभ जाके उल्टा हो जाती है, ऐसे उलट जाती जीभ, ट ट ट, या आपके दांत और तालु के बीच का जो हिस्सा उसको टच करती है, ठीक है, तो मूर्धन्य होता है। ओठ में बिना ओठ को सटाए प फ ब भ बोल के दिखाइए, नहीं बोल सकते। क्यों? क्योंकि ये वर्ड ऐसे हैं जो ओष्ठ, ओष्ठ के मिलने से दोस्तों ध्वनियां निकलती हैं, ये आप याद रखेगा। तो यहां पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन दोस्तों, ये आपका सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़िए, करा व्यंजन कितने होते हैं, आइए देखते हैं दोस्तों व्यंजन की संख्या कितनी होती है। देखिए अगर हम बात करें, दो सवाल पूछता है, एक तो पूछता है स्वर कितने होते हैं, तो क्या बताएंगे? स्वर की संख्या है ग्यारह। दूसरा सवाल पूछता है दोस्तों व्यंजन कितने होते हैं, तो व्यंजन कितने होते हैं दोस्तों याद रखेगा तैंतीस। कितने व्यंजन होते हैं? तैंतीस, ठीक है। और आप पढ़ते हैं दोस्तों कि वर्णमाला में कुल वर्णों की संख्या कितनी है, तो आप पढ़ते हैं कुल बावन वर्ण है, ठीक है। फिर एक बात बताइए, ये ग्यारह तैंतीस मिलकर तो चौवालीस ही होते हैं, ये ग्यारह और तैंतीस को मिलाकर के होते कितने हैं? ये तो चौवालीस ही होता है। फिर ये चौवालीस से बावन तक का सफर कैसे पूरा होता है, ठीक है, ये भी आपके मन में आना चाहिए, है कि नहीं? तो ये सफर कैसे पूरा होता है दोस्तों याद रखेगा, दो यहां पर है उत्क्षिप्त व्यंजन, क्या होते हैं? दो, दो आपके उत्क्षिप्त व्यंजन होते हैं, ठीक है। इनको जोड़ लीजिए, चौवालीस दो छियालीस हो जाते हैं, छियालीस में चार और जोड़ लीजिए दोस्तों, ये क्या हो जाते हैं दोस्तों? ये संयुक्त व्यंजन होते हैं, संयुक्त छ त्र वाले जो होते हैं, ठीक है, ये संयुक्त व्यंजन में आ जाते हैं, ठीक है। आपको याद आ रहा है कि नहीं याद आ रहा है, बताइए मुझे जल्दी से, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? चौवालीस दो छियालीस, छियालीस चार पचास हो गया, ठीक है, छियालीस चार पचास हो जाता है। और इसके अलावा दोस्तों, अच्छा इसमें आप ये वाला जो दो देख रहे हैं, इसमें याद रखिएगा दोस्तों, इसमें क्या क्या आता है? इसमें ड आता है और ढ आता है, ठीक है, इसमें ड और ढ आता है। और इसके अलावा दो और आ जाते हैं जो अयोगवाह वाले होते हैं, ठीक है। सबको लेकर के संख्या हो जाती है बावन। कितनी संख्या हो जाती है? बावन हो जाती है, ठीक है। फिलहाल आप याद रखिएगा, आपसे व्यंजन पूछा है तो व्यंजन की संख्या कितनी? तैंतीस। स्वर पूछता तो स्वर की संख्या कितनी? ग्यारह। चलिए आगे देखिए, करें Hindi Varnmala में ऊष्म व्यंजन है। ऊष्म व्यंजन कौन कौन से हैं? याद रखेगा, ऐसे व्यंजन जिनके उच्चारण से शरीर के अंदर की गर्म हवा बाहर निकलती है उसे ऊष्म व्यंजन कहते हैं, क्योंकि ऊष्म का तात्पर्य गर्म होता है। ऊष्म का अर्थ क्या है? गर्म। आप बोल के देखिए श ख श ह, याद रखेगा श ख श ह जो होता है दोस्तों याद रखेगा, ये चारों किसके अंतर्गत आते हैं? ये ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, ऊष्म के अंतर्गत। त थ द ध जो है तो त थ द ध याद रखेगा, ये दंत्य, ये दंत्य वर्ण में आते हैं, दंत व्यंजन है। ट ठ ड ढ याद रखेगा दोस्तों, ये मूर्धन्य वर्ण में आते हैं। च छ ज झ याद रखेगा, ये तालव्य में आते हैं, ठीक है, ये तालव्य के अंतर्गत आते हैं, इसको याद रखेगा। अच्छा एक बात बता दो दोस्तों, श ख श में क्या अंतर है? स ख और श, ये जो तीनों है इसमें क्या अंतर होता है दोस्तों? तो याद रखेगा, जब आपकी जीभ सीधी होती है, कैसी होती है दोस्तों? ऐसे मैं एक सैंपल बना दे रहा हूं, ठीक है, ऐसे इसको हटाइए, ठीक है, एक नया सैंपल मैं बना दे रहा हूं, इससे देखिए आप उच्चारण समझ जाएंगे, ठीक है। चलिए देखिए, मान लीजिए आपकी जीहवा है, अगर जीभ दोस्तों आपका क्या है, सीधा है, तो याद रखिएगा उच्चारण क्या होगा, स का होगा। अगर जीभ थोड़ा सा उठ गया तो उच्चारण क्या हो जाएगा, श का हो जाएगा। जीभ और ज्यादा उठ गया तो उच्चारण क्या हो जाएगा, बड़े स का हो जाएगा, ठीक है। इसको याद रखेगा, ये इसका सीक्वेंस होता है। आप जीभ को देखेगा इसी दिशा में जीभ चलती होगी, ठीक है। यहां पर फिलहाल ऑप्शन नंबर एक जो है आपका सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़िए, अगला देखिए, करा यर लव व्यंजन को क्या कहते हैं। यर लव व्यंजन को क्या कहते हैं दोस्तों? देखिए स्पर्श व्यंजन की बात करें तो याद रखेगा स्पर्श व्यंजन या स्पर्शी व्यंजन, दो सवाल पूछता है, ठीक है, आप याद रखेगा स्पर्श स्पर्श व्यंजन या स्पर्शी व्यंजन किसे कहते हैं, एक तो ये है, ठीक है, स्पर्श व्यंजन, दूसरा है संघर्ष स्पर्शी व्यंजन, दोनों में अंतर है, ठीक है, संघर्ष स्पर्शी व्यंजन, ठीक है, ये दो अलग अलग है। जब आपसे स्पर्शी पूछे तो याद रखेगा क से लेकर म तक ये सभी क्या होते हैं दोस्तों, इनको स्पर्शी व्यंजन कहते हैं। क्या कहते हैं? क से लेकर म तक में स्पर्शी व्यंजन आते हैं, ठीक है। और संघर्षी व्यंजन दोस्तों कहां आता है, तो संघर्षी में रखा जाता है च छ च छ च छ ज और झ को, ठीक है, च छ ज झ को कहां रखा जाता है, इनको संघर्ष स्पर्शी कहा जाता है या स्पर्श संघर्षी कहा जाता है, ठीक है, इसको याद रखेगा। अंतस्थ व्यंजन क्या होता है दोस्तों, ये जो य र ल व होता है, य र ल और व, ये अंतस्थ व्यंजन होता है। क्यों? क्योंकि इनकी जो आवाज होती है दोस्तों ये अंदर से निकलती है, अंतस्थ अंदर से निकलती है, अंदर का जो है आवाज आती है, ठीक है, सांस अंदर जाता है लेकिन याद रखेगा आवाज अंदर से आती है, ठीक है, इसको याद रखेगा। अच्छा, यर लव को दोस्तों अर्ध स्वर भी कहा जाता है, इसको क्या कहते हैं, यह को यहां पर अर्ध स्वर भी कहा जाता है, इसको भी याद रखेगा, परीक्षा में पूछता। उसमें में क्या आ जाएगा दोस्तों, याद रखेगा श ख श बड़ा स और ह, ये चारों उष्म में आते हैं। तो सही उत्तर क्या है, ऑप्शन नंबर दो आपका सही जवाब है। एक बात याद रखिए, अगर आपको लग रहा है कि मैं ईमानदारी से और अच्छे कंटेंट को लाके दे रहा हूं तो प्लीज आप सभी से निवेदन है दोस्तों, वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, आपकी जिम्मेदारी है चैनल को आगे बढ़ाना। बाकी आइए, मेरा काम है प्रैक्टिस कराना, मैं तेजी के साथ आपको प्रैक्टिस कराते हुए चल रहा हूं कि कहीं कोई कंफ्यूजन ना हो, सवाल यहीं से आते हैं, मन से पढ़ लेंगे तो सब समझ में आ जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी महाप्राण ध्वनि है दोस्तों? महाप्राण ध्वनि कौन है, इसको समझने के लिए आपको जानना पड़ेगा अल्प प्राण के बारे में और महाप्राण के बारे में, ठीक है। अल्प प्राण और महाप्राण ये दो प्रकार की ध्वनियां होती हैं। याद रखिए किसे कहते हैं, तो जिनके उच्चारण में कम वायु बाहर निकले, याद रखिएगा कम वायु अगर बाहर निकलती है तो याद रखिएगा वो क्या हो जाएगा, वो अल्प प्राण हो जाएगा। अगर ज्यादा वायु बाहर निकलती है, ज्यादा वायु बाहर निकलती तो क्या हो जाएगा, महाप्राण हो जाएगा। आप कहेंगे सर पता कैसे चलेगा, आप एक बात बोलिए, अपने मुंह के सामने ऐसे हाथ रखे बोलिए क और फिर बोलिए ख, देखिए ख में ज्यादा हवा आ रहा है, क में कम आ रहा है, ठीक है। तो याद रखिएगा इसी आधार पर पहला, तीसरा और पांचवां वर्ग क्या होता है, अल्प प्राण होता है, और दूसरा और चौथा वर्ग क्या होता है, महाप्राण होता है। कैसे? क जो होता है पहले वर्ग में आता है, ख जो होता है महाप्राण में आता है, ग अल्प प्राण है, घ महाप्राण है, अंग अल्प प्राण है, ठीक है। तो याद रखेगा पहला, तीसरा और पांचवा, जैसे क के नीचे च, च के नीचे ट, ट के नीचे त, त के नीचे प, तो याद रखेगा ये अल्प प्राण वाले हो जाएंगे, ठीक है। उसी तरह से सेकंड वाली लाइन जो चलती है सीधा सीधा, वो क्या होती है, जैसे अब मैं पीछे आपको इमेज दिखा दूं, ये बनाया था ना अभी स्ट्रक्चर, ठीक है, आप इसी स्ट्रक्चर में देख लीजिए, ये वाला था, ठीक है, ये स्ट्रक्चर था। और यहां देखिए, ये देखिए अल्प प्राण का है, ये वाला अल्प प्राण है, ये वाला अल्प प्राण है और ये अंगा वाला अल्प प्राण, ये तीनों अल्प प्राण है और जो छूटा हुआ बीच के दोनों हैं ये महाप्राण है। तो याद रखेगा दोस्तों ये क्या हो जाएंगे, ये अल्प प्राण है, क्या हो जाएंगे, ये अल्प प्राण व्यंजन होते हैं। और याद रखिएगा ये दोनों क्या हो जाएंगे, ये महाप्राण व्यंजन होते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, ये महाप्राण व्यंजन होता है। समझ में आ गया ना, एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए फटाफट, ताकि परीक्षा में आए तो आपको कहीं से देखने ताकने की जरूरत नहीं है, सीधे आपको अपना जवाब बताना है। इसको याद रखेगा, ये हो जाएगा। अब आपसे पूछा कौन सा महाप्राण है, बोल के देखिए क ये तो अल्प प्राण है, ख हवा ज्यादा निकला महाप्राण है, ग अल्प प्राण है, ब कम हवा निकला, भ बोलते हैं तो ज्यादा हवा निकलता, ब भ, भ में देखिए ज्यादा हवा आ रहा है, ठीक है। तो याद रखेगा ब क्या हो जाएगा, अल्प प्राण। और यहां पर जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए और आगे चलते हैं दोस्तों, अगला सवाल देखिए। अगला लिख रहा है पंचानन शब्द में अनुस्वार किस ध्वनि के स्थान पर प्रयुक्त किया गया है, ठीक है। अनुस्वार दोस्तों किस ध्वनि के, देखिए अगर आप पंचानन जो आज हम ऐसे लिखे हैं पंचानन, अगर आप सही प्रयोग करेंगे तो पंचानन जो शुद्ध अर्थ में लिखा जाता है वो इस तरह से लिखा जाता है, ये होता दोस्तों पंचानन, ये होता दोस्तों पंचानन। तो याद रखेगा ये इय, इय को ही अनुस्वार कर दिया गया यहां पर, ये इय जो है दोस्तों इसी को क्या कर दिया गया, इसी को अनुस्वार कर दिया गया, जो यहां पर आप देख रहे हैं इसी को अनुस्वार कर दिया गया, तो यहां पर इय होना चाहिए, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों गंगा जब आप लिखते हैं, देखिए गंगा को हम ऐसे लिखते हैं ना, लेकिन आप सही मायने में देखेंगे तो गंगा कैसे लिखा जाता है दोस्तों, ऐसे लिखते हैं, ऐसे लिखा जाता है गंगा, ठीक है। हम क्या करते हैं इसी गंगा में अंगा को अनुस्वार कर देते हैं, ये और ऐसा हो जाता है, ठीक है। तो यहां पर याद रखेगा यहां पर इय हो जाएगा क्योंकि इसी को अनुस्वार किया गया है। अच्छा सवाल है, लीक से हटकर सवाल है, आपके लिए भी नया है, आपको लग रहा होगा कि नहीं सर इस तरह के सवाल हमें देखने को नहीं मिले, ठीक है। मैं अच्छे पुराने हर तरह के सवाल लेकर आया हूं। लेकर आया कौन सा घोष वर्ण है, जिस तरह से आपने अल्प प्राण और महाप्राण पढ़ा उसी तरह से दोस्तों आपको पढ़ना घोष और अघोष के बारे में, ठीक है। तो देखिए एक होता अघोष, क्या होता है, एक अघोष होता है, दूसरा सघोष होता है, ठीक है। इसी सघोष को एक और नाम दिया जाता है घोष, ठीक है। तो याद रखेगा सघोष और घोष अलग नहीं है, ये एक ही होते हैं, बस खाली आपको ध्यान देना, ठीक है। अच्छा, इसमें क्या क्या आता है, ये अघोष वाले में याद रखेगा पहला और दूसरा वर्ग क्या होता है दोस्तों, ये अघोष में आता है, ठीक है। और तीसरा, चौथा, पांचवा कहां आता है दोस्तों, ये सघोष में आता है। ये कहां आता है दोस्तों, ये सघोष में आता है, ठीक है। तो वही क ख ग लाइन लाइन याद रखेगा, क ख ये दोनों अघोष हैं और ग घ अंग ये क्या हो जाएगा, ये सघोष हो जाएगा। चाहे सघोष कहिए चाहे घोष कहिए, कोई अंतर नहीं है, एक ही बात है, ठीक है। अब देखिए पूछा है क्या, तो ख क्या हो जाएगा दोस्तों, ख तो दोस्तों अघोष होता है, ख दूसरे नंबर पे आता है, च पहले नंबर पे आता है, यह भी अघोष होता है। प फ ब भ म, म दोस्तों याद रखिएगा म घोष होता है, ट ठ दूसरे नंबर पे आता है तो यह भी अघोष होता है। अब देखिए अब सब आपके सामने लिखा गया है, आपसे पूछा घोष क्या है तो सही जवाब क्या निकलेगा, ऑप्शन नंबर तीन। याद रखिएगा यहां पर जो म लिखा है यह क्या है, यह घोष है। क्यों? क्योंकि म वर्ग में पांचवें नंबर पर आता है, प फ ब भ म पांचवें नंबर पर आता है, इसीलिए दोस्तों म को क्या कहा गया, घोष कहा गया, ठीक है। तो इसे याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़िए, लिख रहा है जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें क्या कहते हैं। देखिए ऐसे बहुत सारे शब्द हो सकते हैं दोस्तों। देखिए अगर अ अंत में आए तो उसे अकारांत कहेंगे। क्या कहेंगे दोस्तों, अकारांत कहेंगे। अगर शब्द आ आ जाए तब क्या कहेंगे, तब इसे आकारांत कहते हैं। अ के जगह आ लिख जाते हैं, ठीक है, लिख देते, तब क्या हो जाता है, आकारांत हो जाता है। अगर ई आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, तब इसे ईकारांत कहते हैं। क्या कहते हैं, ईकारांत कहते हैं। इसी तरह से जब कभी बड़ी ई आ जाता है तब इसे क्या कहेंगे, तब याद रखिएगा तब इसे कहा जाता है ईकारांत। क्या कहेंगे, ईकारांत, ठीक है। इसी तरह से जब उ आ जाता है, उ आ जाता है तब इसे क्या कहते हैं दोस्तों, तब इसे उकारांत कहते हैं। क्या कहते हैं, उकारांत कहते हैं। इसी तरह से जब बड़ा उ हो जाता है तब उसे क्या कहते हैं, उकारांत कहते हैं। ये आप समझ जाइए, ठीक है, एक ही बात है, कुछ अलग नहीं है। यहां पर पूछा अ, तो अ वाले को क्या कहेंगे, अकारांत कहेंगे, ठीक है। अनुस्वार और अयोगवाह मत कहिएगा, ठीक है, ये गलत हो जाएगा। अंतस्थ भी नहीं होगा, अंतस्थ में तो यर लवा आते हैं, ठीक है। और अयोगवाह में क्या होते हैं, अनुसार में अंग आता है, अंग अ, ठीक है, तो इसे भी याद रखेंगे। यहां पर अकारांत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर जो है सही जवाब होगा। लिख रहा निम्न में से कौन सा अल्प प्राण वर्ग है। अल्प प्राण में हमने क्या पढ़ा था दोस्तों, याद रखेगा पहला और क्या हो जाएगा तीसरा और पांचवा, ये क्या होता है दोस्तों, ये अल्प प्राण होता है। और दूसरा और चौथा वर्ग क्या होता है दोस्तों, ये आपका महाप्राण होता है। यही तो हम लोगों ने पढ़ा है, क्योंकि यहां ज्यादा वायु बाहर निकलती। अब देखिए एक तीन पांच में कौन आता है, अ आ, अ आ, ठीक है, और क्या दिया, क ग, क ग तो बिल्कुल सही है, ठीक है। थ ध नहीं होगा, थ ध महाप्राण होता है। फ भ याद रखेगा भी महाप्राण होता है, अ आ भी नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि दोस्तों व्यंजन में देख रहे हैं हम यहाँ पर अ क्या है, अल्पप्राण है, आ महाप्राण, इसमें तो दोनों आ गए इसलिए यह भी नहीं होगा। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। आप देखिएगा क पहले वाले नंबर पे आता है और ग तीसरे नंबर पे आता है, ठीक है, और ये चीज आप जानते हैं, तो इसलिए दोस्तों यहां पर ऑप्शन नंबर दो जो है आपका सही जवाब हो जाएगा। और आगे चलिए, लिख रहा नासिक के व्यंजन कौन कौन से, नासिक में कौन कौन सा आता है दोस्तों, तो पांच आते हैं। एक तो आता अंग, एक आता है ईय, एक आता है अड़, एक आता है आ, क्या हो जाएगा न, और एक आता है म। याद रखेगा ये पांच हैं दोस्तों जो नासिक में आते हैं, ठीक है। और नासिक के कहते क्यों हैं, क्योंकि हवा जो होती दोस्तों ये मुंह मुंह और नाक दोनों से बाहर निकलती, इसीलिए इसे क्या कहते हैं, नासिक्य कहते हैं, ठीक है। और यहां पर क्या हो जाएगा, जो इय दिया है दोस्तों ये नासिक के व्यंजन है, आप तो जान ही रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा वर्णमाला किसे कहेंगे, ध्यान से पढ़िए और तब बताइए वर्णमाला किसे कहेंगे। लिख रहा शब्द समूह को वर्णमाला कहते हैं, वर्णों के संकलन को नहीं। याद रखेगा वर्णों के व्यवस्थित समूह को दोस्तों वर्णमाला कहते हैं। क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा कि वर्णमाला बनता कैसे है, तो याद रखेगा स्वर और व्यंजन की योग से बनता है। किससे बनता है दोस्तों? स्वर और व्यंजन के व्यवस्थित समूह को क्या कहते हैं, वर्णमाला कहते हैं। स्वर व्यंजन को सिस्टमेटिक ढंग से रखेंगे तभी क्या बनेगा दोस्तों, याद रखेगा वर्णमाला बनेगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। Hindi Varnmala में वर्ण है, Hindi Varnmala में वर्णों की संख्या कितनी है दोस्तों, याद रखेगा बावन है। अगर हम पूरे वर्णमाला की बात करें तो याद रखेगा इस पूरे वर्णमाला में बावन है Hindi Varnmala में। अंग्रेजी में इस, ठीक इसका आधा है, अंग्रेजी में 26 लेटर होते हैं, 26 का दो गुना कितना होता है, बावन होता है, ठीक है। अच्छा आइए अब दोस्तों यहां पे एक बार हम कैटेगराइज कर देते हैं ताकि आपको सब पता चल जाए। याद रखेगा स्वर की संख्या कितनी होती है दोस्तों, तो स्वर होते हैं ग्यारह। कितने स्वर होते हैं? ग्यारह होते हैं। स्वर में ठीक आप आगे बढ़ेंगे तो अंग और अह जो होता है दोस्तों ये अयोगवाह होते हैं, और अयोगवाह कितने होते हैं, दो होते हैं, ये भी आप जानते हैं, ठीक है। तो ग्यारह दो कितना हो गया, तेरह हो गया। इसके बाद दोस्तों याद रखिएगा व्यंजन पढ़ते हैं। व्यंजन कितने होते हैं, तो व्यंजन आपने पढ़ा है कि तैंतीस होते हैं। कितने होते हैं, तैंतीस होते हैं, ठीक है। तो ग्यारह तैंतीस कितना हो जाएगा, चौवालीस हो जाएगा। चौवालीस और दो कितना हो जाएगा, छियालीस हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों दो द्विगुण व्यंजन होते हैं, द्विगुण कहिए या उत्क्षिप्त कहिए, एक ही बात है, द्विगुण कहिए या उत्क्षिप्त कहिए, दो ये होते हैं, ठीक है। कौन कौन से दोस्तों, वही ड और ढ, ड और ढ। तो याद रखिएगा छियालीस दो कितना हो गया, अड़तालीस हो जाता है, छियालीस दो अड़तालीस हो गया। और इसके बाद दोस्तों चार जो होते हैं वो संयुक्त व्यंजन होते हैं, ठीक है। संयुक्त व्यंजन कितने हो गए दोस्तों, चार हो गया, तो वही अड़तालीस और चार कितना हो गया, बावन हो गया, ठीक है, 52 हो जाएंगे। इसको आप याद रखेगा, यही सीक्वेंस आपसे कभी-कभी पूछता रहता है, याद रखेगा। इस उत्क्षिप्त में कौन कौन से आते हैं, तो मैं आपको बता दूं, इस उत्क्षिप्त में आता है ऐसे ड और ये वाला ढ। इस अयोगवाह में कौन आता है तो याद रखेगा इसमें आता अंग और अ, ठीक है। बाकी तो सब आप जान ही रहे हैं और कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, बहुत सारे बच्चे सोचते होंगे कि Nitin Sir इतना अच्छा यूट्यूब पे पढ़ाते हैं तो सर की पेड क्लास लेने की क्या जरूरत है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, पेड क्लास में आपको मिलता तीन हजार से ज्यादा सवाल। कितना? तीन हजार से ज्यादा सवाल मिलता है। जैसे आज क्लास में पढ़ाया जा रहा है ऐसे ही सवालों की व्याख्या वहां भी किया गया है दोस्तों, और आपको खूब मजा आएगा। और वहां चैप्टर वाइज सीक्वेंस में मिलता है, एक सौ तीस से अधिक लेक्चर वहां दिया गया है, ऑफलाइन डाउनलोड की फैसिलिटी दिया गया है। और एक बात तो सिंपल सा है, अगर आप यूट्यूब, यूट्यूब पर Nitin Sir को देखकर खुश हैं तो याद रखिए ये पिक्चर नहीं है, ये सिर्फ ट्रेलर है। हमेशा अपने दिमाग में रखिएगा कि यह सिर्फ सिर्फ ट्रेलर है। अगर हमें पिक्चर देखना है तो फिर पेड कोर्स में आना पड़ेगा। और मैं कहता हूं देर मत करिए, आ जाइए दोस्तों पेड कोर्स में, एक बार इंक्वायरी ले लीजिए पेड कोर्स की। जबरदस्त बैच है दोस्तों, आप महंगे सस्ते की तरफ मत जाइए, क्वालिटी एजुकेशन की बात करेंगे तो जबरदस्त मैटर मिलेगा यहां पर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला लिख रहा है हिंदी भाषा में कितने स्वर हैं। अरे बार बार एक ही सवाल मत पूछो भाई, हिंदी भाषा में स्वरों की संख्या कितनी है? याद रखिएगा स्वर कितने होते हैं? ग्यारह, ठीक है, ग्यारह स्वर होते हैं। कौन कौन से ग्यारह स्वर हैं दोस्तों? आइए सबसे पहले हम लेते हैं ह्रस्व को, ठीक है। ह्रस्व को, ह्रस्व में हम पढ़ते हैं अ होता है, छोटी ई होता है, छोटा उ होता है और री होता है। फिर हम लेते हैं दोस्तों दीर्घ स्वर। क्या लेते हैं? दीर्घ स्वर। दीर्घ में होता है आ होता है, बड़ा ई होता है, बड़ा उ होता है। चार और तीन कितने हो गए? देखिए यहां पर हो गया चार, यहां पर हो गया तीन, चार तीन सात हो गया। इसके बाद होता है संयुक्त, ठीक है, क्या होता है? संयुक्त होता है। संयुक्त में कौन कौन सा होता है? ए होता है, आई होता है, ओ होता है और अ होता है, ठीक है। कितना हो गया? चार, ठीक है। तो चार चार आठ तीन ग्यारह, संख्या कितनी हो गई दोस्तों? ग्यारह। याद रखेगा ये जो ग्यारह संख्या है इसमें अयोगवाह वाले नहीं जुड़े, अयोगवाह को जोड़ देंगे तब तो संख्या तेरह हो जाएगी, ध्यान दीजिएगा। तो ग्यारह होता है, स्वर में अयोगवाह को काउंट नहीं किया जाता है, अयोगवाह जो अंग अ होते हैं उसको काउंट नहीं करते हैं, अगर काउंट कर लिया तब तेरह हो जाएगा, नियमतः काउंट नहीं किया जाता। ग्यारह स्वरों की संख्या है, कैसे है तो यह भी आपको दिखा दिया गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करते हैं। करा स्र एक संयुक्त व्यंजन है, इसमें किन दो वर्णों को सम्मिलित किया गया, स्र का कैसे निर्माण हुआ? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप ये वाला स्र बनाते हैं तो याद रखिएगा श बनाने के लिए बड़ा स का प्रयोग करते हैं, लेकिन नीचे हलंत भी होना चाहिए। स और र इन दोनों को मिलाकर क्या बनता है दोस्तों? स्र बनता है। क्या बनता है? स्र। तो यहां पर एक हलंत देना जरूरी है क्योंकि बिना हलंत के बन नहीं पाएगा। लेकिन बाकी के ऑप्शन तो एकदम गलत दिए, छोटा सा होगा नहीं, खटकोड़ सा होगा नहीं और स्र में अ होता नहीं है। तो याद रखेगा मजबूरन हमें ऑप्शन नंबर तीन ही सही करना पड़ा। याद रखेगा खटकोड़ स नहीं होगा, यहां पे बड़ा सा लीजिएगा और उसके साथ र लगाएगा। इसी तरह हो सकता है हमसे परीक्षा में पूछ दे कि त्र का निर्माण कैसे होता है, तो त्र कैसे बनता है? त लेते हैं आधा और र लेते हैं, तब क्या बनता है दोस्तों? त्र बनता है। ऐसे दोस्तों ज्ञ भी पूछ सकता है, ज्ञ, तो याद रखेगा ज्ञ का निर्माण कैसे होता है, याद रखेगा ज लेते हैं और य लेते हैं। क्या लेते हैं? ज और य, वो भी ज के नीचे हलंत लगाना मत भूलिएगा, ठीक है। और स को मैंने बता ही दिया आपको, ठीक है। छ एक बचा रह गया दोस्तों, छत्री वाला छ, तो छत्री वाला छ याद रखेगा खटकोड़ वाले स से बनता है, ठीक है। छ और र, छत्री वाला ना क और स, याद रखेगा छत्री वाला स जब बनाना हो तो पहले क लीजिएगा फिर खटकोड़ वाला स लीजिएगा। क्या लेंगे? क, और क के नीचे हलन जरूर लीजिएगा, क लीजिएगा और खटकोड़ स। यही वो चार हैं जिन्हें हम संयुक्ताक्षर कहते हैं। संयुक्त व्यंजन जो रखते हैं दोस्तों आप चार, ये संयुक्त व्यंजन यही होते हैं, इन्हीं को तो काउंट करके संख्या बावन होती है, ठीक है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन आपका सही जवाब हो जाएगा। है बढ़िया सवाल ना? चलो आ जाओ आगे बढ़ते हैं। बढ़िया सवाल है तो लाइक कौन करेगा? अच्छा एक बात बता दूं दोस्तों, आजकल यूट्यूब चैनल पे आप देख रहे होंगे कि बहुत वैरायटी के लोग आ गए हैं। क्वालिटी एजुकेशन की छोड़िए, शिक्षा मजाक बन चुका है पूरी तरह से। बस paid course, paid course, sale sale sale, आए कुछ भी मन में हुआ पढ़ाए गए। तो वो चीजें मेरे अंदर नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि Nitin Sir वाकई क्वालिटी कंटेंट वाली चीजें दे रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, या हमारी टीम मेहनत कर रही है, तो निश्चित रूप से अपना सपोर्ट दीजिए। आप सभी से निवेदन है, आप वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए, सिर्फ इतना ही करिए दोस्तों। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि नोटिफिकेशन आपके पास तभी जाएगा, ठीक है। नोटिफिकेशन आप लोग जाके ऑन कर लीजिए, बिना नोटिफिकेशन के आपको पता नहीं चल पाएगा कि सर की क्लास कब कब आती है, ठीक है, ये तभी पता चलेगा। आगे देखते हैं दोस्तों, मूल स्वरों की संख्या कितनी है, भी आपको पढ़ा चुका हूं दोस्तों। देखिए मूल स्वर कौन कौन से हैं, मूल स्वर याद रखें, मूल स्वर वे स्वर होते हैं दोस्तों, वे स्वर होते हैं जो ह्रस्व वाले में आते हैं, ठीक है। ह्रस्व स्वर पीछे आपने पढ़ा ना, ह्रस्व स्वर, और ह्रस्व स्वरों की संख्या कितनी होती है दोस्तों? चार। पीछे आपने पढ़ा ह्रस्व स्वरों की संख्या कितनी होती है, चार होती है। कौन कौन से ह्रस्व स्वर हैं तो याद रखेगा अ, छोटा ई, छोटा उ और री। क्यों इन्हें दोस्तों मूल स्वर कहा जाता है? क्यों? क्योंकि इनका निर्माण किसी चीज से नहीं होता। वरना दीर्घ वाले की बात करेंगे तो अ और अ को मिलाकर आ बनता है, छोटी ई छोटा ई दो बार मिला देंगे बड़ी ई बन जाएगा, छोटा उ छोटा उ मिलाकर बड़ा उ बन जाता है, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों उनको दीर्घ में रखा गया, उनको मूल नहीं कहा गया, ठीक है। मूल स्वरों की संख्या कितनी है दोस्तों? चार होता है, और वो मूल चार जो ह्रस्व वाले हैं यही रखे जाते हैं, इनको भी आप याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा निम्न में अर्धस्वर कहलाता है। किसे अर्धस्वर कहते हैं? पीछे दोस्तों मैंने आपको बताया था कि अर्धस्वर य को कहा जाता है, याद रखिएगा य को अर्धस्वर कहा जाता है, जबकि य, र, ल और व, अगर आप ये चारों को लेंगे तो इन चारों को अंतस्थ व्यंजन कहा जाता है। क्या कहते हैं इनको? इन्हें कहते हैं अंतस्थ व्यंजन। क्या कहते हैं दोस्तों? अंतस्थ व्यंजन कहा जाता है, याद रखेगा। तो यहां पर आपका जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक जो है सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़िए, लिख रहा निम्नलिखित में से कौन सी व्यंजन ध्वनियां स्पर्श संघर्षी कहलाती है? स्पर्श संघर्षी कर लीजिए, ठीक है। स्पर्श संघर्षी कौन सी कहलाती है दोस्तों, आपको ये बताना है। तो मैंने आपको बताया था स्पर्श संघर्षी में आता है च, छ, ज, और झ, इन्हें क्या कहते हैं दोस्तों? इन्हें कहते हैं स्पर्श संघर्षी। क्या कहते हैं? स्पर्श संघर्षी, ये हो जाएगा। क ख ग घ वाला ले देंगे दोस्तों तो इन्हें कंठ ध्वनि कहते हैं। ट ठ ड ढ ले लेंगे तो इन्हें मूर्धन्य ध्वनि कहते हैं। क्या कहते हैं? इन्हें मूर्धन्य कहते हैं। प फ ब भ ले लेंगे तो इन्हें ओष्ठ्य कहते हैं, ओष्ठ्य ध्वनियां, ठीक है। और इसको दोस्तों तालव्य भी कहा जाता है। तालव्य के साथ साथ याद रखेगा इन्हें जो है स्पर्श संघर्षी भी कहा जाता है। तो ध्यान देंगे यहां पर ऑप्शन नंबर एक दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा इस सवाल का। आगे बढ़िए, जिनका उच्चारण ऊपर के दांतों पर जीभ लगाने से होता है उसे क्या कहते हैं? ऊपर के दांतों पर जीभ लगाने से, ठीक है। ऊपर वाले दांत पर आप जीभ ले जाएंगे तो बोलेंगे त त। एक काम करिए, दांत के पास जीभ को मत ले जाइए और तब बोल के दिखाइए, त नहीं बोल पाएंगे, ठीक है। ऐसे जीभ को ऐसे हाथ में पकड़िए, मजाक करते हैं थोड़ा सा, पकड़िए, अब बोलिए ता ता ना, जीभ को ऊपर नहीं, ऊपर जाना ही नहीं लेके बोलो त, नहीं बोल सकते, कभी भी आप आवाज नहीं निकाल सकते। इसलिए दोस्तों इन्हें दंत वर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? याद रखेगा, जब जीभ दांत पर आ जाए तो क्या हो जाएगा? दंत। जब जीभ आपके मूर्धा को टच कर दे, मूर्धा मतलब आपके उलट करके तालू को टच कर दे, तब मूर्धन्य, ठीक है। और अनुनासिक तो होगा नहीं, अनुनासिक में तो हवा नाक से आनी है, ठीक है, आवाज नाक से आनी है, कंठ भी नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर दो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। अच्छा, दंत वाले में आता दोस्तों कौन कौन सा है? तो याद रखेगा त आता है, थ आता है, द आता है, ध आता है और न। त थ द ध न दोस्तों याद रखेगा, न को तो हटा दीजिए, त थ द ध जो होते हैं दोस्तों ये ये आते हैं दोस्तों दंत में। लिख रहा है कौन सा दीर्घ स्वर है, बताया तो आइए मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। देखिए अगर आप दीर्घ की बात करेंगे, जैसे दीर्घ होता आ, आ का निर्माण कैसे होता है दोस्तों, तो अ और अ को मिलाकर ये होता है, इसीलिए दीर्घ होता है, ठीक है। इसी तरह से बड़ा ई, बड़ा ई का निर्माण कैसे होता है, तो छोटा ई दो बार लिख देंगे तो बड़ा ई बन जाएगा। इसी तरह बड़ा ऊ का निर्माण कैसे होता है, तो छोटा ऊ और छोटा ऊ को मिला करके, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों इन्हें क्या कहा जाता है, इन्हें कहा जाता है दीर्घ स्वर, ठीक है, दीर्घ स्वर। एक चीज और बता दूं जो इस वीडियो में मैंने नहीं चर्चा किया, एक होता है दोस्तों संयुक्त स्वर। क्या होता है? जैसे संयुक्त व्यंजन होता है ना, वैसे संयुक्त स्वर भी होता है। कौन कौन से होते हैं दोस्तों, तो देखिए ए होता है, ऐ होता है, ओ होता है और अ होता है। ये चार दोस्तों याद रखेगा, ये संयुक्त स्वर होते हैं। इनका निर्माण कैसे होता है, तो ए का निर्माण होता है दोस्तों अ और ई से। किससे होता है दोस्तों? अ ई। इसी तरह ए का निर्माण होता है अ और ए से, ओ का निर्माण होता है अ और उ से, अ का निर्माण होता अ और ओ से, ठीक है, याद रखेगा, इसको भी याद रखेगा, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो स्टार इसके आगे भी लगा देते हैं, चलिए इसको भी ध्यान रखेंगे। ये सब इंपॉर्टेंट सवाल हैं और यही सब सवाल तो आते हैं परीक्षा में। यहां पर सही जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों, पूछा दीर्घ स्वर ना, तो दीर्घ स्वर क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा। नीचे वाले दोनों ऑप्शन क्या होते हैं, ये संयुक्त स्वर होते हैं, और ऊपर वाला क्या है, ये ह्रस्व स्वर है। तो ऑप्शन नंबर दो यहां पर सही जवाब हो जाएगा। निम्न में से संयुक्त व्यंजन वर्ण है, आपसे संयुक्त पूछ रहा है, स्वर नहीं व्यंजन पूछ रहा है, और आपने पढ़ा संयुक्त व्यंजन होता कितना दोस्तों, तो स्र होता है, ठीक है, त्र होता है, छ होता है और ज्ञ होता है, ठीक है, क्षत्रज्ञ होता है वैसे, ठीक है। तो यहां पर याद रखेगा दोस्तों ये जो स्र है ये हो जाएगा। इसका निर्माण कैसे कैसे होता है बता दिया आपको। स्र का निर्माण हमेशा याद रखेगा बड़ा वाला स और र के मिलने से होता है। त्र का निर्माण दोस्तों याद रखेगा त और र से के साथ होता है। क का निर्माण दोस्तों क और खटकोड़ स के साथ होता है, ठीक है, छ। और ज्ञ का निर्माण दोस्तों याद रखेगा ज और ज्ञ इया के साथ होता है, ज और इया, ये होता है दोस्तों इनका निर्माण। तो याद रखेगा ऑप्शन नंबर एक यहां पर सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़िए, करा निम्न में से दंत वर्ण है। दंत वर्ण पीछे बता दिया आपको, दंत वर्ण में कौन कौन सा आता है दोस्तों, त आता है, थ आता है, द आता है और ध, त थ द ध आते हैं दोस्तों, तो यहां याद रखेगा, ठीक है। यहां पर उ क्या है दोस्तों, उ को ओष्ठ कह सकते हैं। उ क्या होता है दोस्तों, उ में ओष्ठ हो जाता है। च होता है दोस्तों ये तालव्य होता है। ट होता है दोस्तों ये मूर्धा होता है, क्या होता है, मूर्धा, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों जो सही जवाब है ये ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। और तेजी से जवाब दीजिए, निम्न में से ओष्ठ वर्ण कौन कौन सा है, ठीक है। ओष्ठ जहां पर ओठ को हिलाने से हो जाता है, याद रखेगा यहां पर जो उ है, उ उ याद रखेगा, उ को छोटा उ बड़ा उ, ठीक है, इसको और किसको किसको दोस्तों याद रखेगा, प को, फ को, ब को, भ को और म को। दोस्तों इन सभी को कहां रखा जाता है दोस्तों, याद रखेगा ये ओष्ठ वर्ण के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, ओष्ठ वर्ण के अंतर्गत आते हैं। आगे देखिए, कह रहा है जिह्वा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं, जिह्वा के आधार पर, ठीक है। अब ये अच्छा सवाल पूछ दिया, हो सकता है बच्चों को ना पता हो इसके बारे में, लेकिन जानिए, ठीक है। जिह्वा के आधार पर दोस्तों स्वर के प्रकार कितने हैं, तो स्वर के कुल तीन प्रकार होते हैं। कौन कौन सा दोस्तों, स्वर के कुल तीन प्रकार होते हैं, ठीक है। एक अग्र स्वर होता है जिह्वा के आधार पर, ठीक है, अग्र स्वर होता है, मध्य स्वर होता है, मध्य स्वर होता है और पश्च स्वर होता है, ठीक है। याद रखेगा जब जीभ आगे के हिस्से से आवाज दे, ठीक है, तो अग्र, जब मध्य से आए तो मध्य, और जब पश्च से आए तो पश्च। याद रखेगा दोस्तों अ जो होता है यह अकेले मध्य में होता है। इसके अलावा याद रखेगा छोटी ई, बड़ी ई और ए और ए, ये कहां पर होते हैं दोस्तों, ये अग्र स्वर में आते हैं, ठीक है, ये अग्र स्वर में आते हैं। और जो बचा है दोस्तों, जैसे आ बचा हुआ है, जैसे उ बचा हुआ है, बड़ा उ बचा हुआ है, ओ हो गया, औ हो गया, ये कहां होते हैं दोस्तों, ये पश्च स्वर में आते हैं, तो इन्हें भी आप याद रखेगा। तो प्रकार कितने हो जाएंगे दोस्तों, जिह्वा के आधार पर जो स्वर होते हैं ये तीन प्रकार के होते हैं। वो तीन प्रकार कौन कौन से हैं और उनके अंतर्गत कौन कौन से लेटर आते हैं, कौन कौन से वर्ड आते हैं, मैंने वो सब डिस्क्राइब कर दिया। परीक्षा में देखिए ऐसे ही सवाल आते हैं, और जब तक आपको पूरा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर नहीं है तब तक आप ऐसे सवालों का फटाफट जवाब नहीं दे सकते, आप फटाफट जवाब नहीं दे पाएंगे। फटाफट जवाब तभी मिलेगा जब आपको सवाल आता होगा। मात्रा के आधार पर दोस्तों स्वर कितने प्रकार के होते हैं, जिस तरह से अभी जिह्वा के आधार पर आपने देखा कि स्वर के तीन भेद होते हैं, अग्र होता है, मध्य होता है, पश्च होता है, उसी तरह से मात्रा की अगर हम बात करेंगे तो मात्रा के आधार पर दोस्तों स्वर होता है दो प्रकार का। कितने प्रकार का होता है स्वर, दो प्रकार का होता है।
एक होता है लघु मात्रा, एक होता है दीर्घ मात्रा, लघु और दीर्घ, ठीक है, ये होता है जिसमें ह्रस्व और दीर्घ भी आता है, तो यही दो प्रकार हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। लिख रहा निम्नलिखित में से ऊष्म व्यंजन है। ऊष्म यानी जिसके आवाज से गर्मी आ जाए, तो उस वाले में कौन आ जाएंगे? याद रखेगा स ख श आ जाएंगे, ह भी आ जाता, यहाँ स सही है लेकिन अ गलत है, च छ ज क्या हो जाएगा दोस्तों? ये संघर्षी व्यंजन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ये स्पर्श संघर्षी हो जाएगा ना, याद रखेगा। और य ल दोस्तों याद रखेगा ये अंतस्थ के अंतर्गत आ जाएगा, ठीक है। तो ये होगा आपका सही जवाब, यहां पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक आपका राइट आंसर। आगे देखिए, निम्नलिखित में से अल्प प्राण व्यंजन है। अल्प प्राण मैंने आपको सिखाया है, याद रखिएगा पहला, तीसरा और पांचवा, पहला, तीसरा और पांचवा ये अल्प प्राण होता है, और दूसरा और चौथा क्या होता है दोस्तों? ये आपका महाप्राण होता है। ये तो सिखाया, तो याद रखिए यहां पर क्या हो जाएगा। अब देखिए ख आता है दूसरे में तो ये तो महाप्राण हो जाएगा, ग आता है पहले तीसरे में तो ये अल्प प्राण हो जाएगा, घ आता है चौथे में ये महाप्राण हो जाएगा, ठ आता है दूसरे पे ये भी महाप्राण हो जाएगा। तो जो सही जवाब मिला वो हमें मिला ऑप्शन नंबर दो। आपसे सवाल पूछा अल्प प्राण, और अल्प प्राण केवल एक ही में है, वो है ग, क्योंकि ग तीसरे नंबर पे आता है और तीसरे नंबर का जो वर्ड होता है वो क्या होता है दोस्तों? वो अल्प प्राण के अंतर्गत आता है। करा ऊष्म वर्ण दोस्तों कौन कौन से हैं, तो ये भी हम पढ़ चुके हैं दोस्तों। स ख सह याद रखेगा ऊष्म वर्ण आ जाएगा, यहाँ च छ ज ट लिख दिया, ट तो होगा नहीं दोस्तों, च छ ज पूछता तो हम बता देते ये तालव्य है, ट जो है मूर्धा में हो जाएगा, यर लवा आपके अंतस्थ में आ जाएगा, यर लवा कहाँ आ जाएगा दोस्तों? ये आपका अंतस्थ हो जाएगा, ठीक है, अंतस्थ। ट ठ ड ढ क्या आ जाएगा दोस्तों? ये आपका मूर्धन्य हो जाएगा, ठीक है, यही तो है। तो चीजों को आप आराम से पढ़िए और विश्वास मानिए, अगर आप कमांड करना चाहते हैं अपने ऊपर तो दोस्तों किताब जरूर परचेज करिए, क्योंकि बिना किताब के कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है। ये दोनों किताबें आपके लिए बहुत ही गजब की है। और इसके अलावा दोस्तों हमारे बहुत सारे हैंड रिटन नोट्स हैं जो हमने आज तक यूट्यूब पे जो क्लासेस पढ़ा दिया, जो विषय समाप्त हो गए, ये उनके हैंड रिटन नोट्स हैं। आप यूट्यूब पर वीडियो देख सकते हैं, इन नोट्स के माध्यम से घर बैठे स्टडी कर सकते हैं। इसको आप परचेज कर सकते हैं हमारे एप्लीकेशन से या वेबसाइट से, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास यहीं समाप्त होती है। उम्मीद करता हूं आपको अच्छा लगा होगा, मजा भी आया होगा। दोस्तों प्लीज आप लोगों से निवेदन है, अगर आपको लगे कि Nitin Sir वाकई मेहनत कर रहे हैं तो प्लीज आप जल्दी से वीडियो को शेयर करिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग वीडियो को देख पाए, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद। जिन बच्चों ने लाइक नहीं किया प्लीज यार जल्दी से लाइक कर लीजिए, आप लोगों से निवेदन है। Thank you, thank you so much दोस्तों। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.